हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टॉवर यूट्यूब चैनल बेंक एम्प्लोईज न्यूज फ्रेंड्स कल आई बी और यूफबी यू के बीच में जो बाइपर्टाइट टॉक्स होई थी उनके बारे में हमने आपको जो इंपॉर्टन अपडेट से दे दी आज उसी के ये बारे म में और इंडिया बेंक एम्प्लोईज एसोसीशन ने अपना एक सर्कुलर इशू किया है अठारा नो दोहजर नीस को और इसमें उन्होंने बाइपर्टाइट टॉक्स में क्या क्या डिसकॉशन होई है वो पूरे डिटेल में बताया है सबसे पहले जो डिसकॉशन होई है उन्होंने परफ़ॉमंस लिंट इंसेंटिव Ven поряд कि है यह इन्सेंटिव के और उन्होंने क्या है और और जो ऐसेंटिवर इंडिशन होगा वीजर वीजन के उपर से तो जो भी इंसेंटिव का कौंटम है वो यह के operating profit और return on asset के through calculate किया जाएगा और return on asset और जो operating profit है वो annual results के उपर depend करेंगे आई बिया ने बताया कि wage revision तो negotiations पर based होता है ना कि bank के performance पर तो उन्होंने bank के performance से related भी एक pay factor रखा है जो कि performance linked incentive scheme है और यह yearly दिया जाएगा और अभी जो UFBU है वो इसके बारे में चर्चा कर रही है और इसके बारे में वो IBA को next अपने suggestions दे देगी next जो point रखा गया है वो mandate issue के बारे में है IBA ने बताया कि अगर UFBU performance linked incentive scheme पे agree हो जाती है तो वो देखेंगे कि mandate issue को कि scale तक cover करना है means कि performance linked incentive scheme के ओपर ही सारी बात अड़ी हुई है उसके बाद ही IBA mandate issue के बारे में discussion करेगा कुछ ही bank है जिन्होंने full mandate नहीं दिया है और उसी के कारण अभी mandate issue resolve नहीं हुआ है next point रखा गया है कि IBA ने अपनी offer को improve कर दिया है IBA ने अपनी offer को 10% से 12% तक कर दिया है लेकिन unions ने कहा है कि हम चाहते हैं कि आप ये offer को और भी improve करें कम से कम उतना तो improve करें जितना की last ways revision में हुआ था next five day banking का point है तो इसके बार में IBA ने कहा है कि इस issue की discussion concerned authorities से चल रही है और सभी stakeholders के viewpoint लेनी के बाद ही इस issue पे अपना decision दिया जाएगा next topic है improvement in family pension and updation of pension इस meeting में IBA के साथ retirees की भी बात हुई है उसमें pension updation और family pension की improvement की बाद पे IBA ने बताया है कि ये काफी sympathetic issue है और इस matter को higher authorities से approval लेने के बाद ही discuss किया जा सकता है और उन्होंने काया है कि pension updation के लिए additional provisions चाहिए और वो pension fund को detail में examine करेंगे तो और India Bank Employees Association ने IBA से request किया कि वो उनको detailed necessary data दे दे ताकि unions work out कर लें कि कितनी actual में cost लगेगी pension updation के लिए next जो point है वो pre 1986 retirees के लिए ex-gratia increase करने के लिए मांग की गई है IBA से UFBU ने का है कि वो government को recommend करें कि जो 1986 से पहले की retirees है उनकी ex-gratia pay में increase किया जाए next point है exempted pension trust for private banks unions ने IBA को का है कि जो public sector banks है उनके तो अपने exempted pension trust है लेकिन private sector banks के पास pension settlement के लिए कोई वी ऐसा trust नहीं है तो bank wise exempted pension trust होने चाहिए या फिर जितने भी private banks हैं उनका एक common exempted pension trust होना चाहिए next है medical insurance scheme for the retirees union ने IBA से request की है कि वो United India insurance company के साथ take up करें और जितने भी retirees हैं उनके premium में reduction के लिए बात करें तो इस पर IBA ने का है कि वो UIIC के साथ बात करेंगे कि वो कुछ changes कर लें coverage में और bad charges पे ताकि claim ratio और premium में कुछ reduction आ सके और IBA ने UFBU से इसके बारे में और reviews मांगे हैं next है exemption of GST on premium on medical insurance policy next IBA के साथ discuss किया गया है कि जो premium है उसके ओपर 18% GST लगता है तो इस burden को भी remove कर देना चाहिए और government को चाहिए कि medical insurance policy से कम से कम retirees के लिए तो GST को remove कर दें और IBA ने का है कि वो इस matter को भी government के साथ discuss करेंगी तो friends यह सारी discussion हुई है working employees और retirees के लिए कल की meeting में तो इसी के बारे में All India Bank Employees Association ने यह circular issue किया था थैंस for watching this video, please like share and subscribe